प्रतिक विंटल पर सरसो बेचने को मजबूर किसान दरसल इन देनों किसान अपनी फसलों के उचित दाम की मांग को लेकर आंदोलन पर हैं पंजाब हरियाना बोर्डर पर आंदोलन कारी किसानोंने डेरा डाला हुआ है उनकी परमुक मांग ये है कि किसानों को न्यूंतम्स मर्थन मुल्य यानि MSP मिलने की गारांटी मिले यानि किसे भी किसान को कहीं भी उसकी उपज की कीमत MSP से कम ना मिले चाहे उसे सरकार खरीद रही हो या फिर व्यापारी लेकिन ताज्यूप की बात ये है कि आंदोलन चन्ने के बाबजूत किसानों को उनकी फसलों का सही दाम नहीं मिल रहा खास तोर पर तिलहन फसलों का केंद सरकार के ओनलाइन मंडी प्लेटफोर्म इनाम पर MSP से काफी कम भाव पर सरसो की ट्रेडिंग हो रही है इनाम के मुताबिक हरियाना के कुशेतर जिले में आने वाली शाहबाद मंडी में पाँच मार्च को सरसो का नियूंतम दाम सिर्फ 3300 रफे प्रतिकविंटल रहा जबकि MSP साड़े 56 रफे प्रतिकविंटल है यानि sharp 1.800 रफे प्रतिकविंटल के घाटे पर फसल बेची जा रही है जबकि MSP नियूंतम दाम होता है इसके नीचे मुल्या जाने पर किसान को घाटा होगा इसी मंडी में ओसर दाम 5,000 तो अधिक्तम दाम 5,499 में रुपे रहा यानि अधिक्तम दाम भी MSP के सर को नहीं चूपाया इसी तरह रियाना की ही लाडवा मंडी में सरसो का निउन्तम दाम सिर्फ 3810 रुपे प्रतिक्विंचल देखने को मिला जबकि थाने सर मंडी में 3831 रुपे निउन्तम भाव रहा तिलन की परमुक फसल सरसो का इतना कम दाम उस सुबे की किसानों को मिल रहा है जहांकि सरकार किसानों के फेवर में होने का धिंडोरा पिती है सवाल यह है कि जब किसान अंदोलंग चलाते वक्त भी सरकार किसानों को उची दाम नहीं दिला पाएगी तो फिर बाद में क्या होगा किसान इसलिए तो चाते हैं कि उन्हें MSP की गरंटी मिले ताकि उन्हें कम दाम के शोशन से मुक्ति मिले। यही हाल महाराश्चों में सोयावीन का भी है। वहां किसानों को चीयालीस ओरपे प्रती क्विंटल की MSP वाले सोयावीन का दाम सिर्फ चार अजार पे प्रती क्विंटल ही मिल रहा है। राजस्तान में भी सरसो उगाने वाले किसानों का बुरा हाल है। किसान महापंचायत की राष्ट्री अध्यक्ष का कहना है कि सरसो और सोयाविन दोनों पर मुक्तिलन फसले हैं। दोनों को उगाने वाले किसानों को इसलिए पुरुसकार मिलना चाहिए कि वो ऐसी फसल उगा करने पर खर्च कर रही है उसने ऐसी पॉलिसी बनाई हुई है कि भारत के किसानों की बजाए दूसरे देश के किसानों को पैसा मिल रहा है किसान यही सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर भारत के किसानों ने ऐसा क्या गुना किया है कि उन्हें सरकार तिलन की वसल उगाने के